वो संदिया है डाइगोनल स्केल का कि 1 by 60 निरूपक भीन की विकण मापनी बनाई है जिस पर मीटर डेसी मीटर तथा सेंटी मीटर पढ़े जा सकें तथा जो 12 मीटर तक की दूरी पढ़ने के लिए पर्याप्त हो इस मापनी पर 3.75 मीटर और 9.5 मीटर की 5.3 मीटर की दूरिय कि कंस्ट्रक्टर डाइगोनल स्केल आफ आर्याफ 1 by 60 विच कैन रीट मीटर डेसी मीटर सेंटी मीटर एंड इस लांग तो इनफ तो रीड अप तो 12 मीटर मार्क डिस्टेंस आफ 3.75 मीटर और 9.35 यहां पर 1 by 60 होगा ठीक है 1 by 60 यहां पर आपको आर्याफ निकालने की जुरूत नहीं है आर्याफ आल रेड़ी यहां पर गिबेन है 1 by 60 और आपको मैक्सिमन डिस्टेंस यहां पर दिये रखा है read enough to read 12 तो इस तरीके से आपको बताऊंगे कि इसको solve कैसे करेंगे यहां पर देखिए कि आर्याफ हमने निकाल लिया था कोस्टन से कि 1 by 60 दिया है और आपको दिखाना क्या है डाइग्राम में 3.75 और 9.53 जो कि कोस्टन में दिया था मीटर में है यह इसके बाद जब यह दोनों दिया है अगर यहां पर आर्याफ न दिया होता तो पहले आर्याफ निकालते इसके लिए आमने पहले आपको आर्याफ का फर्मूला यह लिखवा रखा था ठीक है यह आर्याफ का फर्मूला है लेकिन इस कोस्टन में आर्याफ क affiliator ke given ही यह आर्या вып is equal to 1 by 60 तो आपको अब क्या करना है लेंथधी सकेल निकालना है लेंथधी सकेल कैसे लेंथी सकेल निकालने के लिए यह आपनी की लंबाई काते हैंगे जो डाइग्राम बनाएंगे उसकी बेस की लंबाई क्या हो गी बी डाइग्राम बना के भी इसके लिए formula होता है आर्यव म्यृटिप्लाइट मैक्सिम्म डिस्टेंस या इसे का सकते हैं नीरूपक भीन multiplied by अधिक्तम दूरी अधिक्तम नीरूपक भीन क्या है कोषण में दे रखा है आर्यव वन बाई 60 और मल्टिप्लाइड बाई maximum distance कि इसमें कोशन में दे रखा था maximum distance 12 मीटर तो इस मीटर को हमने centimeter में change कर लिया क्योंकि हमने पहले भी बता रखा है कि इसमें सारी चीजे सेंटीमीटर में लेंगे इसलिए 100 से multiply किया जब इसे calculate करेंगे तो 20 आ जाएगा ठीक है तो बेस लाइन बनाने के लिए आपको यह ध्यान रहे कि जो कोस्टन में सबसे ज़्यादा दूरी है वो हमेशा अधिक्तम दूरी होती है अब आप देखते हैं कि स्केल ड्रा कर से करते हैं तो इसके लिए आप क्या करेंगे कि पहले एक 20 सेंटी मिटर की लाइन खीश लेंगे यहां से यहां तक की यह पूरी लाइन यहां से यहां तक की 20 सेंटी मिटर है अभी बताते हूं खीज के कि यह 20 cm की लाइन कैसे बन रही है यहाँ से आपने स्टार्ट कर दिया इस पॉइंट से और इस तरीके से हमने यहां तक की 20 cm यहां 20 cm दिख भी रहा होगा इसकेल पे 20 cm आपने लाइन खीज लिया जो कि हमने पहले से यहाँ पे calculate किये थे 20 cm अधिक्तम लंबाई यह होती है अधिक्तम लंबाई तो इस तरीके से आप खीश लेंगे यहाँ तक ठीक है अब बताओंगे कि इसके parts इतने parts कैसे हो गए हैं 12 parts हुए हैं तो इसमें देखिए कि जितने भी maximum distance यहाँ पे दिया हो आपको बताओंगे कि आपको अपने इसको ड्राप्टर को 30 डिफ्रीय मअ अफ़ करने के बाद क्या करेंगे यह इसे कर लएगे और तरीके से एक ऐसे रखते हुए एक लाइन खीच लेंगे इस तरीके से रखते हुए हमने एक लाइन सीधी कीच लिए है सीधी लाइन इस तरीके से हमने यहां से पैंसिल रखते हुए इसकोने से यह विल्कुल नीचे तक लाइन गई है यह वाली लाइन हमने यहां करने हैं तो पहले इस लाइन पर दिविजन बार करेंगे ठीक है 12 पार्ट पहले इस वाली लाइन का जो 30 डिग्री पर बनाये थे इसका करेंगे फिर उसके बाद आप यह सीधी लाइन 12 पर होगी इसके लिए आप कोई भी डिस्टेंस अपने प्रकार में ले सकते हैं आप कमपास में आप ठीक है इतनी भी ले सकते हैं कितनी भी अपने इस हाब से लेकिन जुब बारो इस तरीके से हमने करते हुए इसको यहां पे रखे सब सारे equivalent हैं ऐसा कि कोई चेंज हो यहां से करते हुह हमने यहां तक 12 कर लिए देन सकते हैं primeiroambel 5 6 7 8 9 10 11 12 क्योंकि maximum distance कितनी दे रखी है 12 इसके बाद क्या करेंगे कि आपको इस line को उपर तक ले जानी है उपर तक ले जाने के लिए इस ट्राप्टर को पहले इस तरीके से करके यहाँ पर ऐसे set करना है आपको set करना है ठीक है इस कोने से लेके उस कोने तक बिल्कुल किनारे वाले कोने तक set करना है set करके आपको clam करना है यहाँ से आप clam कर देना इस कोने वाले चाप से लेके इस कोने वाले चाप तक